हेलो एबरीबन आ गई हुए एक नहीं रेसिपी के साथ तो आज की रेसिपी जो है एक तब पाच मिनिट में बन जाएगी यकीन नहीं आता तो बना के जरूर देखिएगा तो सबसे पहले यहां पे कटावा प्यास डाल देंगे बटर में थोड़ी सी तेल में मैंने डाल रख पाचिए नहीं आती है गधी लेना हैं यहां पर सबसंदर को सबस्टरों नहीं है और इसे अच्छे से पकाना है जगादा देढ़ मैं नहीं जल्दी पक जाता था तो ये बहुत ही आसान सी रेसिपी है एक्तम जटपट से बन जाएगी और सुबह सुबह मुम्मियों को बहुत टेंशन होती कि बच्चों को क्या दे फट से बना करके तो ये उनके लिए है एक्तम फटक से बन जाएगी तो यहां पर सिमला मिर्च मैंने थोड़ी से डाली है थोड़े से सोया सौस थोड़ी से सेजबान चटनी और थोड़ी से विनेकर बस ये सब कम-कम डालना है स्वात के अनुसार नमक डालना है थोड़ी से काली मिर्च डालना है और इन सब को अच्छे से पका लेना है जब तक कि मश्रूम का पानी न छोट जाए और पानी थोड कर ले या फिर दूसरी तरफ राइस को भी उबलने के लिए चड़ा दे जो कि वो भी तुरंथी पक करके तयार हो जाता है तो यहां पर मैंने पहले से बॉल कर रखी है राइस को यहां मैं उसे बस मिला दे रही हूं तो यह रेसिपी इतनी आसान है कि आप तुरंद बनाएं मज़ा ही आ जाएगा और अपने बच्चों को लंच बॉक्स में पैक करके दे दे उन्हें भी मज़ा आ जाएगा मेरे बेटे को तो यह बहुत ही पसंद आया स्कूल जाने से पहले ही पूरा टिफिन का तम हो गया फिर मैंने उसे दुबारा भर के दिया तो इस तरह से बस स सब्सक्राइब जरूर कर लीजेगा ताकि मैं आप लोगों के लिए लाती रहूं अंहरा धनिया से थोड़ा गार्निश कर लीजे और इसे अपने बच्चों के लंच बॉक्स में पैक कर लीजे या फिर अगर आपके हस्बंड जाते हों जॉब पर तो आप उन्हें भी यह बहुत ही हिल्डी और आसान सी रेसिपी है और बच्चों को बहुत ही पसंद आती है इसमें कोई तीखापन भी नहीं है और कोई ज्यादा मसाला भी नहीं है तो यह बहुत हिल्डी रेसिपी है आपको और आपके बच्चों को बहुत पसंद आने वाली है अब टिफिन पैक पहले फोटो तो खीच लिया उसके बाद तो यहाँ पर जो है हमारी मश्रूम फ्राई राइस बन करके तयार है साथ में मैंने थोड़ा सैलेट भी रख दिया साइड में ताकि वो इसे भी फिनिश कर दे और यह मेरा प्लेट है जो कि मैं तुरंट यह काके कतम कर देने वाली हूँ आई होप आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो अगर पसंद आती हो तो लाइक, शेयर, कमेंट जरूर कीजेगा और मैं क्या बनाओ और रेसिपी भी आप लोगों के लिए क्या लेके आओ यह भी आप कमेंट कर सकते हैं तो यह हल्दी वाली रेसिपी बनकर के तयार है आप अपने बच्चों को दे सकते हैं जहटपट से तो मैं तो इसे अपने बेटे को दे रही हूँ तुरंथी और आप भी इसी तरह से बनाते रहिए अपने बच्चों को हल्दी हल्दी रेसिपी खिलाते रहिए तो और भी मैं lunch box वाली recipe लेकर के आऊंगी तो इसके लिए आप चैनल को subscribe जरूर कर लिजे मिलती हूँ next video में तब तक के लिए बाइ बाइ टेक केर, stay healthy and happy enjoy